Hello guys, welcome to B Coding, Abhishek here. So आज की इस Node.js की नई वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप खुद का एक automatic artificial intelligence Telegram chatbot बना सकते हो by using Node.js, by using Telegram and by using OpenAI. So इस वीडियो के बाद आपको इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि आप खुद का एक Telegram bot बना सकते हो बाय यूजिंग Node.js, चाहे वो बॉट किसी भी तरह का हो। बट फिलहाल इस वीडियो में हम एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटिंग बॉट बनाने वाले हैं। ये एक ऐसा बॉट होगा जो हमें ऑटोमेटिक रिप्लाई करेगा डिपेंड ऑन the कि यूज़र उसे क्या मैसेज भेजता है। सो, इस पूरी वीडियो के बाद जो भी इसका सोर्स कोड होगा वो मैं आपको गिटहब की लिंक दे दूंगा, आप वहां से इस कोड को कॉपी कर लेना या फिर इसे देख के समझ लेना। सो विदाउट किसी देरी के मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर ले चलता हूँ आपको। सो, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जो हम प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं, जो एआई Telegram chatbot होगा, उसका एक ओवरव्यू दूंगा। सो, ये प्रोजेक्ट हम जो बनाने वाले हैं जिसका नाम है चैट node.js chatbot. जैसे हम यहाँ पे इसे स्टार्ट करते हैं ये स्टार्ट हो जाएगा और स्टार्ट होते ही ये हमें एक वेलकम मैसेज सेंड करेगा सामने से। तो ये देखो इसने हमें एक वेलकम मैसेज सेंड कर दिया यहाँ पे। और वेलकम मैसेज सेंड करने के बाद आप इसे किसी भी तरह का एक मैसेज लिख सकते हो और ये हमें उसका रिप्लाई देगा ऑटोमेटिक, जो एआई बेस्ड होगा। जैसे मैं लिखता हूँ व्हाट इज Node.js, और जैसे ही मैं इसे सेंड करूँगा तो ये क्या करेगा, सामने से हमें एक रिप्लाई सेंड कर देगा। ठीक है, हमारे क्वेश्चंस का आंसर भी करेगा और जैसे आप नॉर्मल चैटिंग करते हो किसी ह्यूमन के साथ ही वैसे ही चैट करेगा। सो, ये हम चैट बॉट है एआई की हेल्प से और ओपन एपीआई की ओपन एआई एपीआई की हेल्प से बनाने वाले हैं। सो विदाउट किसी देरी के हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और उसके बाद हम इसमें कोड लिखना स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट स्टेप रहता है एक सिंपल Telegram bot बनाना। अब एक सिंपल Telegram bot बनाने के दो रास्ते हैं, या तो आप उसे अपने मोबाइल फ़ोन से बना सकते हो टेलीग्राम एप्लीकेशन का यूज़ करके, या फिर टेलीग्राम वेब पे बना सकते हो। तो इस वीडियो में आपको टेलीग्राम वेब पे बनाना सिखाऊंगा। सबसे पहले आपको अपना कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। आफ्टर that search bar में आपको लिखना है टेलीग्राम वेब एंड अब यहाँ पे जो सबसे पहली वेबसाइट आएगी web dot Telegram dot O R G, इस वाली वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। एंड आफ्टर that अगर ये यहाँ पे आपसे लॉगिन के लिए बोलेगा तो यहाँ पे आपको ये क्यू आर कोड देगा। आपको क्या करना है, अपने मोबाइल फ़ोन में टेलीग्राम एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके उस क्यू आर कोड को स्कैन करना है, तब जाके आपका जो वेब एप्लीकेशन है टेलीग्राम का उसमें आप लॉगिन हो जाओगे। या तो अगर आपका अकाउंट नहीं है तो एक अकाउंट आप बना लेना, यहाँ पे ऑप्शन आते हैं या तो मोबाइल नंबर से या तो जीमेल से या और कोई अगर आपको ये तरीका देता है तो। आफ्टर that अब आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे जो सर्च रिजल्ट आ रहा है, ये वाला सर्च बार आ रहा है सॉरी, यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड आफ्टर that आपको एक सर्विस सेंड सर्विस सर्च करनी है, उसका नाम है बॉट फादर। और यहाँ पे जो सबसे पहला ये वाला आएगा जिसमें ब्लू टिक है बॉट फादर, इस पर आपको क्लिक करना है।
एंड आफ्टर दैट आपको क्या करना है, एक्चुअली बॉट फादर देखो पहले होता क्या है। बॉट फादर एक सर्विस दी गई है टेलीग्राम के द्वारा जिसमें आप अपना एक खुद का बॉट बना सकते हो, चाहे वो कैसा भी बॉट हो। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक नया बॉट क्रिएट करने के लिए आपको मैसेज पे लिखना है स्लैश न्यू बॉट। ओके, इस वाली कमांड पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आफ्टर दैट जब ये कमांड आपकी सेंड हो जाएगी उसके बाद आपको उस बॉट को एक नया नेम देना है। तो मैं इस बॉट को नया नेम दे दूंगा chat node JS AI bot. Okay, और मैं अब हिट एंटर कर सकता हूँ। आफ्टर दैट अब ये आपसे एक यूज़र नेम के लिए पूछेगा, तो जो भी आप इस बॉट को एक यूनिक यूज़र नेम दोगे वो बॉट के या तो वो बॉट होना चाहिए उसके लास्ट में या फिर अंडरस्कोर बॉट होना चाहिए। और ये यूनिक और ये जो नेम होना चाहिए ना ये बहुत यूनिक होना चाहिए। मीन्स जैसे टेलीग्राम पे और भी बॉट रहते हैं उन बॉट से सबसे यूनिक नेम होना चाहिए यूज़र नेम। सो मैं इसे क्या यूज़र नेम दे सकता हूँ, यहाँ पे मैं दे सकता हूँ node JS AI underscore chat bot. Okay, अब मैं एंटर हिट कर सकता हूँ और लास्ट में इसको मैं बॉट लिखना है तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे अंडरस्कोर बॉट। ओके, अब मैं एंटर हिट कर सकता हूँ और जब आप यहाँ पे एंटर हिट कर दोगे तो अगर आपका बॉट सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा तो यहाँ पे आपको कॉन्ग्रेचुलेशन मैसेज आएगा जहाँ पे आपको दो चीज़ों पे मेनली ध्यान देना है। सबसे पहली चीज़ होती है कि आपके जो जहाँ पे आपका बॉट है, आपके बॉट का यहाँ पे यूआरएल आ गया। अब कोई भी यूज़र इस यूआरएल से आपके बॉट को कंट्रोल मीन्स आपके बॉट को यूज़ कर सकता है। आफ्टर दैट आपके पास ये टोकन आ गया, ठीक है। अभी एक ऐसा टोकन है जिसकी मदद से आप इस वाले बॉट को कंट्रोल कर सकते हो। सो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टोकन है। अब इस टोकन को यहाँ से कॉपी कर लेना आपको। अब आप दो तरीके से कॉपी कर सकते हो, या तो आप इस पर क्लिक कर दो तो ये आपको कॉपी हो जाएगा, या फिर जो आपका पुराना मेथड होता है इसके ऊपर इस तरीके से करके सेलेक्ट करके देन आप कॉपी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस कोड को इस टोकन को कॉपी कर लिया और यही टोकन है जिसकी मदद से हम इस पूरे बॉट को कंट्रोल करेंगे और इस बोर्ड का कोड लिखेंगे। सो, अब मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। सो नाउ फाइनली हम अपना कोड लिखना चालू कर सकते हैं और अपने बॉट को बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक न्यू डायरेक्टरी या फिर एक न्यू फोल्डर को क्रिएट करना है। अब उस फोल्डर को क्रिएट करने के लिए हम सबसे पहले क्या कर सकते हैं, अपना राइट क्लिक दबा के न्यू पे जाके एक न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे। अब आप इस फोल्डर को कुछ भी नाम दे सकते हैं। जो नाम मैं इस फोल्डर को दूंगा वो होगा Telegram Node.js AI then bot. अब आपको क्या करना है, इस फोल्डर को सिंपली अपने वीएस कोड के अंदर खोल लेना है। तो इस फोल्डर को अपने वीएस कोड के अंदर खोलने के लिए इस पर मैं राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ओपन विद कोड, और इस ऑप्शन पे क्लिक कर दो।
सो, जब आप अपना वी एस कोड खोल लोगे तो आपके सामने गेट स्टार्टेड की स्क्रीन आएगी। तो आपको बेसिकली क्या करना है, इसे क्लोज कर दो एंड आफ्टर that मैं इसे थोड़ा सेंटर में ले आता हूँ। आप देख सकते हो जो हमारी प्रोजेक्ट डायरेक्टरी है वो हमारे वी एस कोड के अंदर खुल चुकी है। सो हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है, हम एक बॉट बना रहे हैं Node.js से। सो Node.js के अंदर हमें एक J S dot J S की फाइल चाहिए जिसमें अपना कोड लिख सकें। तो उस फाइल को लाने के लिए आपको इस आइकन पे क्लिक करना है एंड then आपको लिखना है bot dot J S। तो इस फाइल को आप कुछ भी नाम दे सकते हो, app dot J S, index dot J S, bot dot J S या कोई दूसरे नहीं। बट मैं सिंपली एक बॉट बना रहा हूँ, तो अपनी सिम या फिर आप कह सकते हो अपनी सुविधा के लिए मैं यहाँ पे बॉट डॉट जे एस लिख रहा हूँ। अब मैं ये क्या करता हूँ, एंटर दबा देता हूँ एंड आफ्टर डैट यहाँ पे जो हमारी रिसेंट फाइल शो होती है मैं इसे बंद कर देता हूँ। सो, इस बॉट डॉट जे एस के अंदर मैं अपना सारा का सारा कोड लिखने जाऊँगा। सो, जो नेक्स्ट स्टेप है वो है यहाँ पे पैकेज डॉट जेसन फाइल को लाना। तो जब भी हम एनपीएम के साथ काम करते हैं या फिर नोड के साथ काम करते हैं, हमें यहाँ पे जो नोड पैकेज मैनेजर है उसे इनिशियलाइज करना पड़ता है, बिकॉज हम एक्सटर्नल डिपेंडेंसीज डिपेंडेंसीज के साथ काम करेंगे। सो, अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है टर्मिनल को खोलना। तो टर्मिनल को खोलने के लिए आप यहाँ पे व्यू पे जा सकते हो। अब व्यू के अंदर आपको एक टर्मिनल का ऑप्शन मिलेगा। अब आपके पास यहाँ पे दो तरीके हैं टर्मिनल को खोलने के लिए, या तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर दो या फिर आपको एक शॉर्टकट मिलता है ये वाला कंट्रोल प्लस और ये के सिंबल, या तो आप इसे क्लिक करके देन अपना टर्मिनल खोल सकते हो। सो बेसिकली मैं यहाँ पे क्लिक करके अपना टर्मिनल खोल लूंगा। अब टर्मिनल के खोलते ही आपको एक कमांड लिखनी है जिससे आपकी पैकेज डॉट जेसन फाइल यहाँ पे आ जाएगी। उस कमांड को लिखने के लिए हम लिखते हैं npm then init and after that हम हिट एंटर कर सकते हैं और उसके बाद ये हमसे कुछ क्वेश्चंस पूछेगा, या यानी हमारा जो एप्लीकेशन उसका नाम क्या है, उसका वर्जन क्या है और डिफरेंट डिफरेंट तरह की चीज़ें। तो मैं क्या करता हूँ, सिंपली यहाँ पे एंटर हिट कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि इस पैकेज का मैं नाम क्या रखूँगा। तो मैं यही नाम रखूँगा, तो मैं यहाँ पे एंटर हिट कर सकता हूँ। आफ्टर डैट ये मेरे से पूछा है कि मैं वर्जन क्या रखूँगा, मैं यही रखूँगा, तो मैं एंटर हिट कर देता हूँ। आफ्टर डैट ये डिस्क्रिप्शन पूछ रहा है, आप कुछ भी डिस्क्रिप्शन दे सकते हो। मैं यहाँ पे बस लिख दूंगा Node.js AI bot. After that मैं एंटर हिट कर दूंगा एंड आफ्टर डैट ये एंट्री पॉइंट मीन्स जो आपकी मेन फाइल है जहाँ पे आपका कोड होगा वो कौन सी फाइल है। तो अभी मेरे पास एक ही डॉट जे एस की फाइल है जिसका नाम है बॉट डॉट जे एस। सो इसी के अंदर मेरा कोड रहेगा। तो मैं एंटर हिट कर देता हूँ। उसके बाद टेस्ट कमांड में एंटर हिट कर देता हूँ। गिट रिपोजिटरी, अगर आपको गिट चलाना आता है तो एक गिट पे इस प्रोजेक्ट के लिए एक रिपोजिटरी बना लो और उसका लिंक यहाँ पे दे दो। तो मैं अभी फिलहाल के लिए वो नहीं कर रहा हूँ, तो मैं एंटर हिट कर दूंगा। फिर अगर आप चाहे तो कुछ कीवर्ड दे दो यहाँ पे, मैं जैसे लिखूंगा Node.js and A I and then Telegram. आप चाहे तो कोई किसी भी तरह का कोई भी कीवर्ड दे सकते हो। फिर मैं एंटर हिट कर दूंगा। ऑथर अपना नाम दे दो यहाँ पे, चाहे तो अपना गिटहब का लिंक दे दो।
एंटर हिट कर दो, फिर आपका लाइसेंस के लिए पूछेगा, यहाँ पे एंटर हिट कर दो, देन एंटर हिट कर दो और यहाँ पे पैकेज डॉट जेसन की फाइल बन जाएगी आपकी, ठीक है। सो जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो है ओपन एआई को इंस्टॉल करना अपने इस पे प्रोजेक्ट डायरेक्टरी पे। सो बेसिकली ओपन एआई आप कह सकते हो एक सर्विस देता है हमें, एक पैकेज देता है जिसकी मदद से हम ओपन एआई के जो बॉट्स हैं उनके साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है। तो वो करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें यहाँ पे दो पैकेज इंस्टॉल करने बेसिकली। एक है कि अपने टेलीग्राम को कंट्रोल करना, जो हमने वहां से टोकन जो कॉपी पेस्ट किया था उस टोकन के साथ हमें काम करना है अपने बॉट को कंट्रोल करने के लिए। एंड आफ्टर दैट हमें जो ओपन एआई का जो इंस्टॉल करना है, ओपन एआई का जो पैकेज इंस्टॉल करना है, हमें उसके लिए भी एक टोकन चाहिए होगा। तो वो भी मैं बताऊंगा आपको कैसे लेना है। लेकिन फिलहाल के लिए हमें सिर्फ यहाँ पे दो ही पैकेज इंस्टॉल करने हैं। वो किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं वो भी मैं बताता हूँ। आपको सबसे पहले लिखना है N P M then I then dash dash then save and after that आपको पैकेज का नाम देना है। तो जो दो पैकेज मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ, सो अब हमें उन पैकेजेस का नाम देना है जिन्हें हमें इंस्टॉल करना है। सो मैंने लिख दिया यहाँ पे N P M I save and after that आपको जो पैकेज का नाम देना है वो मैं बता देता हूँ। सो दो पैकेज का नाम है। जो सबसे पहला पैकेज है उसका नाम है node Telegram bot API. So basically ये एक पैकेज है जो हमें हेल्प करता है अपने टेलीग्राम बॉट को बनाने में और उसे कंट्रोल करने में। ओके, अब जो हमारा सेकंड पैकेज है वो आपको स्पेस डालना है, और जो सेकंड पैकेज है वो है हमारा ओपन एआई। सो हम उसे भी इंस्टॉल कर लेते हैं by typing open AI. So हमें यही दो पैकेज चाहिए। मैंने लिखा है N P M I then dash dash save. After that मैंने लिखा है जो पहला पैकेज है वो है node Telegram bot API और आफ्टर दैट है मेरा ओपन एआई। ये दो पैकेज मुझे इंस्टॉल करने हैं। नाउ मैं एंटर हिट कर सकता हूँ और वेट करूंगा इन दोनों पैकेज के इंस्टॉल होने में। अब आप देख सकते हो यहाँ पे सक्सेसफुली जो मेरे दोनों पैकेज हैं वो इंस्टॉल हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो। सो, अब मुझे क्या करना है, क्लियर दबा के क्लियर लिख के और जो मेरा टर्मिनल है मैं उसे क्लियर कर लूंगा ताकि थोड़ा क्लीन लगे। तो अब हम कुछ कोड लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। जो सबसे पहली चीज़ रहती है वो होता है इंपोर्टिंग, ठीक है। हमने जो पैकेज इंस्टॉल किए थे वो हमें इंपोर्ट करने हैं, पर उससे भी पहले जो मैंने जो अपना पैकेज इंस्टॉल किया था नोड टेलीग्राम बॉट एपीआई का, उसे मैं इंपोर्ट करूंगा। सो उसे इंपोर्ट करने के लिए मैं लिखता हूँ कांस्टेंट, देन मैं इसे कोई भी नाम दे सकता हूँ, लेकिन मैं इसे नाम दूंगा यहाँ पे Telegram, then is equal to, मैं टर्मिनल क्लोज कर देता हूँ, is equal to require and then मुझे यहाँ पे पैकेज का नाम देना है। मैंने पैकेज इंस्टॉल किया था नोड टेलीग्राम बॉट एपीआई, ठीक है। तो इसे इंस्टॉल, तो इसे यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं। सो, अब हमें क्या करना है, एक नया बॉट क्रिएट करना है। तो नया बॉट क्रिएट करने के लिए इस टेलीग्राम की मदद से हम क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं constant then bot then is equal to, then हमें यहाँ पे लिखना है न्यू, देन हमें यहाँ पे लिखना है टेलीग्राम, देन आफ्टर दैट अब हमें अंदर दो चीज़ें देनी है यहाँ पे टेलीग्राम लिखने के बाद। सबसे पहले चीज़ें जो टोकन, अब टोकन कौन सा टोकन है जो हमने वहां से इंस्टॉल किया था, सॉरी हमने जो अपने टेलीग्राम से बनाया था। तो मैं क्या करूंगा, दोबारा अपना क्रोम ब्राउजर खोलूंगा और अपने टेलीग्राम पे जाऊंगा।
और टेलीग्राम वेबसाइट के ओपन होते ही यहाँ पे जो मुझे जहाँ पे मैंने बॉट के साथ चैट किया था, बॉट फादर के साथ, उस चैट को मुझे ओपन करना है। सो मैं उस पर क्लिक करता हूँ एंड उस चैट के ओपन होते ही ये है मेरा टोकन, ठीक है। ये मेरे इस जो आप कह सकते हो इस बॉट का ये मेरा टोकन है। इस टोकन यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ मैं, और इस टोकन के कॉपी होने के बाद मैं वापस जाता हूँ अपने वी एस कोड में। तो अब मुझे यहाँ पे वो टोकन देना है, ठीक है। तो उससे पहले मैं क्या करता हूँ, उस टोकन को ना एक वेरिएबल में इंस्टॉल कर लेता हूँ, मतलब वेरिएबल में स्टोर कर लेता हूँ। तो मैं कैसे कर सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ कांस्टेंट बॉट टोकन, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इज इक्वल टू जो मैंने टोकन वहां से कॉपी किया था उसे यहाँ लिख देता हूँ। एंड आफ्टर that मैं क्या करूँगा, ये जो मेरा टेलीग्राम है इसके अंदर मैं डाल देता हूँ बॉट टोकन, और उसके बाद हमें कुछ ऑप्शन देने हैं। तो मैं यहाँ पे एक ही ऑप्शन देता हूँ, उसका मतलब है पूलिंग, ठीक है। एक पूलिंग ऑप्शन दे देता हूँ, पूलिंग, और वहां लिख देता हूँ ट्रू। ओके, सो इस ऑप्शन की हेल्प से हम अपने जो टेलीग्राम का जो बॉट बना रहे हैं उसे हम लाइव कंट्रोल कर सकते हैं। सो जो नेक्स्ट थिंग है, अब हमें क्या करना है, अब हमें जो ये वाला बॉट मिला है ना, यही हमारा ये वाला बॉट है जो हमने टेलीग्राम पे क्रिएट किया था, ठीक है। मैं दोबारा चैट को ओपन कर लेता हूँ। जो ये वाला बॉट है हमारा, ठीक है। अब हम अपने इस वाले बॉट पे क्लिक करेंगे, इस लिंक पे, तो ये जब ये हमारा ये वाला बॉट खुल गया, देखो चैट, इसमें मैंने स्पेलिंग गलत कर दी, बट आप समझ लीजिए, आप कोई भी नाम दे सकते हो। तो चैट नोड ए आई बॉट, अब मैं इस बॉट को कंट्रोल कर सकता हूँ अपने वी एस कोड की हेल्प से, मीन्स इस वाले बॉट से अब मैं अपने जो ये वाला बॉट है मेरा, ये वाला, मैं इसे कंट्रोल कर सकता हूँ। सो, ये देखो यहाँ पे मेरा बॉट स्टार्ट हो चुका है। अब इस बॉट को मुझे कंट्रोल करने के लिए अब अपने वी एस कोड से मुझे क्या करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले मैं लिखता हूँ बॉट, बॉट के बाद डॉट लगा के आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे ऑन का, ठीक है। अब ये ऑन ऑप्शन क्या करेगा, जब भी आपके टेलीग्राम बॉट पे यहाँ पे कोई बंदा मैसेज करेगा, ये क्या करेगा, उस मैसेज पे लिसन करेगा। अब उस मैसेज पे लिसन कराने के लिए हम क्या कर सकते हैं, लिख देंगे यहाँ पे अंदर मैसेज की मैसेज। अभी क्या करेगा, मैसेज पे लिसन करेगा ये वाला बॉट, कि जब भी कोई बंदा, मैं इसे एक बार खोल लेता हूँ ऐसे करके स्टार्ट करके, कि जब भी कोई बंदा जब यहाँ पे कोई एक्स वाई जेड मैसेज लिखेगा और उस मैसेज को सेंड करेगा, सो उस मैसेज पे जो मेरा बॉट है, जो मैंने वी एस कोड के अंदर बनाया है, वो बॉट उस मैसेज पे लिसन करेगा, ये वाला बॉट उस मैसेज पे लिसन करेगा। और इसके बाद एक कॉल बैक फंक्शन होता है, और वो कॉल बैक फंक्शन क्या करेगा, मुझे ये मैसेज को रिटर्न करेगा, ठीक है। तो मैं अब क्या लिख सकता हूँ, कॉल बैक फंक्शन, देन एक फंक्शन बना लेते हैं यहाँ पे अपना, अब यहाँ पे जो इसने मैसेज पे लिसन किया इस बॉट ने, वो मैसेज हमारे पास आ जाएगा। अब इस मैसेज को मैं क्या कर सकता हूँ, एक बार टर्मिनल पे प्रिंट करा के देख लेते हैं कि ये मैसेज दिखता किस तरीके से। सो now M S G यानी मेरा मैसेज। ओके, तो सिंपली हमने कुछ नहीं किया है, इस हम इस वाले मैसेज पे लिसन कर रहे हैं कि जब भी कोई बंदा हमारे बॉट पे मैसेज करेगा उस मैसेज पे लिसन करो और वो मैसेज को मेरे इस कॉल बैक फंक्शन में डाल के और हम लोग उसे प्रिंट करा देंगे अपने टर्मिनल पे। तो मैं क्या करता हूँ, अपना टर्मिनल खोलता हूँ और उसके बाद अपने टर्मिनल के अंदर लिखता हूँ node bot dot J S. अब ये node bot dot J S जो कमांड है वो मेरे इस वाले जो कोड है इसके अंदर बॉट डॉट जे एस इस कोड को रन कर देगी। तो मैं क्या करता हूँ, node bot dot J S लगाने के बाद मैं एंटर दबा देता हूँ और ये मेरा जो प्रोग्राम है ये रन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी कोई मैसेज नहीं आया यहाँ पे बिकॉज मैंने कोई मैसेज यहाँ पे प्रिंट नहीं करा है। तो एक बार क्या करते हैं ना, अपने बॉट में जाते हैं, अब यहाँ पे एक मैसेज लिखते हैं कुछ, ठीक है। अब वो मैसेज मैं लिखता हूँ हेलो, और इस मैसेज को हम क्या करते हैं यहाँ से सेंड कर देते हैं। अभी मैसेज यहाँ से सेंड हो गया। अब देखते हैं अपने वी एस कोड में जाते हैं, देखते हैं वहाँ क्या दिखता है। तो ये देखो यहाँ पे मैसेज प्रिंट हो गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इस मैसेज के लिए यहाँ पे बहुत सारे जो मैसेज से रिलेटेड हमारा डेटा वो आ जाएगा कि मैसेज की आईडी क्या है, फ्रॉम मतलब किस आईडी से आया है, और वो बॉट है कि नहीं है बंदा, उस बंदे का फर्स्ट नेम क्या है। मैं टर्मिनल को थोड़ा और बड़ा कर लेता हूँ ताकि आप बढ़िया से देख पाओ कि उसका फर्स्ट नेम क्या है। ये मेरा यूज़र नेम जिस बंदे ने मेरे पे चैट करने की स्टार्ट करी है, यानी मैंने अभी स्टार्ट किया तो ये मेरा यूज़र नेम आ गया। उसके बाद लैंग्वेज आ गई कौन सी है, देन आफ्टर दैट मेरी चैट आ गई किसने करी है, टाइप क्या है उसका, और डेट क्या है कि किस डेट पे हुई है, टाइम स्टैम्प है। और यहाँ पे जो सबसे मेन चीज़ है वो है ये, ठीक है, टी एक्स टी, जहाँ पे क्या लिखा है हेलो, यानी इसका मतलब जिस बंदे ने मेरे बॉट पे चैट किया है, जैसे मैंने यहाँ पे हेलो लिखा है तो यहाँ पे हेलो आ गया। तो इस तरीके से हम अपने मैसेज को ना कंट्रोल कर सकते हैं, अपने बॉट को कंट्रोल कर सकते हैं अपने वी एस कोड से। सो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले तो यहाँ से इसे क्लियर कर लेता हूँ वापस से। अब हमने यहाँ पे मैसेज प्रिंट कराया, लेकिन हमें मैसेज प्रिंट नहीं कराना, हमें उस बंदे को कुछ मैसेज भेजना है, ठीक है। अब वो किस तरीके से भेज सकते हो देखो, तो यहाँ पे आपको जो ये बॉट है ये आपको एक ऑप्शन हॉट देता है सेंड का, ठीक है। अब सेंड मैसेज का एक ऑप्शन देता है, आपको इस पर क्लिक करना एक मेथड देता है। अब इस मेथड के अंदर आपको ना एक चैट आईडी देनी है, ठीक है। वो चैट आईडी आपको कहाँ से मिलेगी, ये जो हमारा मैसेज नहीं आया, आपको बस लिखना है मैसेज डॉट, फिर आता है आपका चैट एंड देन आता है आपका डॉट आईडी, कि आपको इस चैट आईडी पे एक मैसेज सेंड करना है। तो वो मैसेज अब कुछ भी हो सकता है। अब आपको कॉमा लगा के अब एक मैसेज दे देना है, जैसे मैं लिखता हूँ हेलो हाउ आर यू, ठीक है। तो अब जब भी कोई बंदा मेरे चैट पे मैसेज करेगा उसको बस यही मैसेज, ये कॉल बैक फंक्शन रन होगा। फिर जो मेरा बॉट है वो यहाँ से मैसेज सेंड करेगा हेलो हाउ आर यू, कि आप कैसे हो। तो एक बार से रन करते हैं, दोबारा टर्मिनल खोलता हूँ, आफ्टर दैट लिखूंगा node bot dot J S, फिर एंटर कर देता हूँ। फिर जाता हूँ अपने टेलीग्राम के अंदर और यहाँ पे एक मैसेज सेंड करके देखते हैं। चलो मैं लिखता हूँ हेलो और देखते हैं हमें रिटर्न में कोई मैसेज सेंड करता है कि नहीं। तो मैंने यहाँ पे लिखा हेलो, एंड ये देखो हेलो how are you, ठीक है। तो हमारा बॉट अभी से काम करना स्टार्ट कर दिया। अब ये ऐसे नहीं कि ये मैसेज मैंने सेंड किया, ये मैसेज या फिर किसी और ने सेंड किया, ये मैसेज आ कहाँ से रहा है, ये हम अपने यहाँ से बॉट को कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। हमने एक मैसेज पे लिसन किया और उस मैसेज पे उस चैट आईडी से निकाल के और एक रिप्लाई सेंड कर दिया, hello how are you. But अब हमें रिप्लाई सेंड नहीं करना है, हमें एक एआई को यूज़ करना है इस रिप्लाई को सेंड करने के लिए, मतलब मैसेज के बेस पे एक रिप्लाई को सेंड करने के लिए। अब हमें एआई का यूज़ करना है, हमें खुद से ये चीज़ें नहीं लिखनी है। सो अब हम उस चीज़ को किस तरीके से कर सकते हैं, देखो सबसे पहले हमने आपको पता है कि ओपन एआई अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लिया था, ओके अपने प्रोजेक्ट में इंस्टॉल कर लिया था। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने क्रोम ब्राउजर पर जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है ओपन एआई एपीआई, ठीक है। आपको लिखना है ओपन एआई एपीआई। अब आपको उस पर एंटर कर देना है और यहाँ से जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी ओपन एआई एपीआई, आपको उस पर क्लिक करना है। देन आफ्टर डैट आपकी वेबसाइट खुल गई। अभी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एक तो साइन अप का ऑप्शन आता है और एक लॉगिन का ऑप्शन आता है। तो आप यहाँ पे लॉगिन करो, अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आप साइन अप कर सकते हो। देन आफ्टर डैट आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिलते हैं कि आपको माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट साइन अप करना है या फिर एक ईमेल एड्रेस से साइन अप करना है। बट मेरे पास यहाँ पे गूगल अकाउंट है तो मैं गूगल अकाउंट पे क्लिक करूँगा और अपने गूगल अकाउंट से ही मैं साइन अप करूँगा इस पर। सो मैं अपने ये वाला अकाउंट चूज़ कर लेता हूँ, मैं इस पर क्लिक करूँगा और वेट करते हैं हमारा साइन अप होने के लिए। ओके, सो अभी आप देख सकते हो जो हमारा ओपन एआई का जो कह सकते हो जो डेस्कटॉप है वो खुल चुका है, हमारी जो फाइल है वो खुल चुकी है, वेबसाइट खुल चुकी है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे देखो आपको ना अपना अकाउंट मिलेगा यहाँ पे पर्सनल अकाउंट, ठीक है। ये ऊपर टॉप राइट साइड में आपको यहाँ पे क्लिक करना है और देन आपको मिलता है यहाँ पे व्यू एपीआई की, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। देन आफ्टर डैट आपके पास ये आ गया, यहाँ पे एक इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे आपका लिखा होगा एपीआई कीज। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे जो क्रिएट न्यू एपीआई की है इस पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे एक एपीआई की मिलेगी, आपको यहाँ पे दबा के उसे कॉपी कर लेना है और ओके लिख के जो आपकी पहली वाली एपीआई की होगी उसे डिलीट कर देना। अगर आपको करना होगा तो आप करना, नहीं करना है तो मत करना, बट एक नई एपीआई की ही यूज़ करना। उसके बाद मैं दोबारा अपने वीएस कोड में जाऊंगा और यहाँ पे एक और वेरिएबल बनाऊंगा जिसमें मैं लिखूंगा कांस्टेंट और उसके बाद हम लिख सकते हैं open then A I then token, ठीक है। और यहाँ पे मैं अपना टोकन को स्टोर कर लूंगा इसके अंदर, इस वेरिएबल के अंदर। सो, अब मुझे क्या करना है, अपना जो ओपन एआई हमने इंस्टॉल किया था वहां से हमें यहाँ पे दो चीज़ें चाहिए। तो जो सबसे पहली चीज़ होगी हमारी वो है, तो जो सबसे पहली चीज़ हमें चाहिए वो है, पहले हमें लिखना है कांस्टेंट, फिर ब्रैकेट ऊपर और क्लोज, और उसके बाद हमें चाहिए रिक्वायर, और हमने जो ओपन एआई का जो पैकेज इंस्टॉल किया था हमें हमें वो लिख लेना है, ठीक है। तो ये रहा मेरा ओपन एआई, इस पर क्लिक करके इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। अब हमें इस ओपन एआई का जो पैकेज है ना उससे दो चीज़ें चाहिए। सबसे पहले तो होगा हमारा कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, जिससे हम कंफर्म करेंगे अपने एपीआई को, मतलब एक क्या तरीके से कह सकते हो लॉग इन कर सकते हैं। और आफ्टर दैट हमें चाहिए ओपन एआई, ठीक है, ये वाला देखो ओपन एआई एपीआई। अब इस पर क्लिक कर देना है आपको। अब आपको क्या करना है, नीचे आने के ये आपके पास टोकन्स है, और अब आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहली चीज़ है एक नया कॉन्फ़िगरेशन बनाना, मतलब अपना जो इस टोकन को यूज़ करके अपने ओपन एआई के अकाउंट में लॉगिन करना। तो वो कैसे करते हैं, सबसे पहले आपको लिखना है constant and then config then is equal to new. फिर हमने जो कॉन्फ़िगरेशन इंपोर्ट कराई थी अपने ओपन एआई से, उस पर क्लिक करके देन इसके अंदर हमें ब्रैकेट ओपन और क्लोज करने पे एक ऑप्शन देना है, ठीक है। अब वो ऑप्शन है, सबसे पहला है एपीआई की, ठीक है, ये ऑप्शन, इस पर क्लिक करके और कोलन लगा के इसके बाद आपको एपीआई की देनी है। हमारी एपीआई की है, की कौन सी है, ये वाली, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा ओपन एआई टोकन, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कॉन्फ़िगरेशन बना ली। अब हमें क्या करना है, इस ओपन एआई एपीआई की हेल्प से एक नया एआई बनाना, मतलब ओपन एपीआई बनाना है, और इस कॉन्फ़िगरेशन की हेल्प से हमें कंफर्म करना है, और देन आफ्टर दैट हम अपने ओपन एआई की एपीआई को यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो अब हम क्या करेंगे, हमने कॉन्फ़िग बना ली, उसके बाद हमें क्या लिखना है, कांस्टेंट देन ओपन एआई और फिर लिखना है न्यू। फिर हमने जो ये ओपन एआई एपीआई की जो क्लास यहाँ से ली थी उसे हम लिख देंगे यहाँ पे न्यू ओपन एआई एपीआई, ठीक है। अब इसके अंदर हमें एक चीज़ देनी पड़ती है, वो होती है कॉन्फ़िग, ठीक है। अब कॉन्फ़िग कहाँ से आएगा, ये रहा, ये हमने अभी भी बनाया ना कॉन्फ़िग, तो इस कॉन्फ़िग को अब यहाँ डाल दो। तो हम लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा मैं कॉन्फ़िग। अब यहाँ पे जो कॉन्फ़िग लिखने के बाद अब हमने सक्सेसफुली क्या करा है, एक ओपन एआई बना लिया है। अब इस ओपन एआई के साथ अब हम काम कर सकते हैं और अपना रिप्लाई या मैसेज वगैरह सेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो हमने ये वाला कोड लिखा था यहाँ पे इसे हटा देता हूँ। तो अब मैं किस तरीके से बता रहा था कि अगर कोई भी बंदा मैसेज करेगा हमारे बॉट के अंदर, तो उस मैसेज के अकॉर्डिंग एक रिप्लाई जनरेट हो जाए और उस रिप्लाई को हम भेज देंगे अपने यूजर को जो हमारे बॉट को यूज कर रहा है। सो ये करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे जो ये इसकी ना चैट आईडी है उसे निकाल लेते हैं। चलो, तो मैं लिखता हूँ कांस्टेंट, फिर लिखता हूँ चैट आईडी, फिर is equal to message then dot then chat and then dot then ID, ठीक है। तो हमें चैट आईडी मिल गई। एंड आफ्टर दैट अब हमें क्या करना है, एक रिप्लाई को जनरेट करना है। तो रिप्लाई को जनरेट करने के लिए मैं लिख सकता हूँ कांस्टेंट रिप्लाई। इस मैसेज के अकॉर्डिंग रिप्लाई जनरेट करने के लिए ओपन एआई की हेल्प से हमें क्या लिखना है, um, सबसे पहले क्या करते हैं ना, इस फंक्शन को एक असिंक फंक्शन बना लेते हैं, एसिंक्रोनस फंक्शन बना लेते हैं, बिकॉज यहाँ पे हम अवेट यूज करने वाले हैं, बिकॉज जो ये ओपन एआई है ना, ये हमें एक प्रॉमिस रिटर्न करती है। तो मैं क्या करूँगा, लिखूंगा constant then reply then is equal to, और देन यहाँ पे अवेट कर दूंगा, और देन मैं लिखूंगा open AI and then dot, then यहाँ पे आता है एक क्रिएट कॉम्प्लीशन मेथड आपको, ठीक है। इस पे क्लिक करके then bracket open and close and then इसके अंदर आपको कुछ अब ऑप्शंस देने हैं, ठीक है। तो जो हमारा सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे रहता है वो रहता है मैक्स टोकन का, कि आप कितने जो आंसर है वो कितने वर्ड में बनाना चाहते हो। तो मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करूंगा, मैं सिर्फ सौ वर्ड का आंसर यहाँ से चुनना चाहता हूँ कि मैक्सिमम मैक्सिमम सौ वर्ड का आप एक रिप्लाई बना सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ max token, then after that max token यहाँ पे सौ, यानी मैं, मैं मैक्सिमम मैक्सिमम सौ का यानी सौ वर्ड्स का एक रिप्लाई बनाना चाहता हूँ। Then after that then after that जो आपको नेक्स्ट चीज़ देनी होती है वो होता है मॉडल, ठीक है, कि आप ChatGPT का चैट करने के लिए कौन सा मॉडल यूज़ करना चाहते हो। सो, मैं जो अभी यहाँ पे लिखूंगा फिर मॉडल, और जो मैं मॉडल यहाँ पे सो, अब हमारा जो मॉडल है उसे देते हैं। चलो, तो मॉडल होगा हमारा, जो मैं यहाँ पे मॉडल यूज़ कर रहा हूँ, देखो बहुत सारे मॉडल आते हैं, तो जो मैं मॉडल यूज़ कर रहा हूँ वो है ए डी ए, ए डी ए जिसका नाम आप कह सकते हो अदा भी है, ठीक है। ये ChatGPT का ही एक मॉडल है, चैटिंग बॉट का एक मॉडल है। अब इसके बाद मैं क्या कर सक-, सकता हूँ, इसके बाद हमें देना है प्रॉम्प्ट। अब प्रॉम्प्ट होता है कि ऐसा आप जो मैसेज दे रहे हो, जो देखो ये एआई है ना, ये एपीआई है ना, ये क्या करती है, मैसेज जो भी इसे मिलता है उसके रिटर्न में ये हमें एक रिप्लाई एक जनरेट करके देती है। अब वो रिप्लाई के लिए हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले मैं लिखता हूँ यहाँ पे प्रॉम्प्ट, मतलब इसे मैं क्या इनपुट देना चाहूंगा। सिंपल सी ये चीज़ है कि ये किसके बेसिस पे मुझे एक रिप्लाई बना के देगा। तो मैं चाहता हूँ जो ये वाला मैसेज आ रहा है ना, ये वाला, इसके बेस पे, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ मैसेज, और अब इस मैसेज के अंदर आपको एक चीज़ मिलती है जिसका नाम है टेक्स्ट, ठीक है। अब कौन सा टेक्स्ट है, जैसे कि अगर सो मैं क्या बता रहा था, हमें इस मैसेज के बेस पे और इस मैसेज के बेस पे एक रिप्लाई जनरेट करना है। तो मैंने क्या लिखा है यहाँ पे मैसेज और देन डॉट टेक्स्ट। तो ये क्या होगा, एक टेक्स्ट जो भी मतलब यहाँ पे जो यूजर है मेरा, जो भी बॉट यूज कर रहा है, उस बॉट में जो भी उसने लिखा है, जैसे हेलो हाउ आर यू, तो वो टेक्स्ट मुझे मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अब जो एक और चीज़ होती है इसमें मैं डाल सकता हूँ टेम्परेचर, ठीक है। सो एक्चुअली जो टेम्परेचर है वो इसी में एक ऑप्शन है। सो जो टेम्परेचर है वो आप डिफॉल्ट डाल सकते हो, 0.5 डालता हूँ मैं हर बार। तो अब क्या होगा ना, इस अभी क्या करेगा, यहाँ से जैसी मैसेज आया इसने ये रिप्लाई वेरिएबल बनाया, फिर जो ये ओपन एआई है उसमें ये क्रिएट मतलब आंसर क्रिएट करेगा, सिंपल सी बात है। सौ वर्ड का आंसर होगा मैक्स मतलब। फिर हमने यहाँ पे मॉडल ले लिया कि मॉडल मैं आधा यूज़ कर रहा हूँ। प्रॉम्प्ट हो गया कि किसके बेस पे बनाना चाहते हो, मैं कह रहा हूँ जो मैसेज है उसके टेक्स्ट के बेस पे। और उसके बाद आपके पास यहाँ पे टेम्परेचर आ गया, ठीक है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है ना वो आप क्या दे सकते हो, देखो अब मेरे पास जो ये रिप्लाई जनरेट हुआ है ना, इस रिप्लाई को मुझे भेजना है इस मैसेज के लिए। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ बॉट डॉट देन आफ्टर मैं लिख सकता हूँ सेंड देन मैसेज. ये देखो ये यहाँ पे मैसेज आ गया, मैसेज और bracket open close and then उसके अंदर मुझे देना है चैट आईडी। तो मैंने आपको पहले बताया था ये ये रही मेरी चैट आईडी। तो यहाँ पे मैं सिंपल सा लिखता हूँ chat ID, then after that अब मुझे देना है कि जो ये वाला रिप्लाई आया है ना, इसमें इसने मुझे जो भी रिप्लाई भेजा उस रिप्लाई को मुझे एज एन रिप्लाई सेंड करना है इस मैसेज के लिए। अब वो कैसे करते हैं, सबसे पहले आपको लिखना है रिप्लाई, ठीक है। रिप्लाई के अंदर आपको एक चीज़ मिलती है जिसे हम कहते हैं डेटा, ठीक है। डेटा के अंदर हमें एक एरे मिलती है चॉइसेस की, मतलब क्या क्या इसने हमें आंसर भेजे हैं। तो लेकिन जो यहाँ पे मैं जीरो लगा रहा हूँ क्योंकि मुझे जो इस एरे के अंदर सबसे जो पहली वैल्यू होगी वही चाहिए बस। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे रिप्लाई। रिप्लाई के अंदर हमें क्या डेटा मिला है, डेटा के पास चॉइसेस, मतलब क्या क्या इसने चॉइस मुझे भेजी कि क्या क्या हम लिख सकते हैं उस चीज़ के लिए। उसके बाद मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे बस टेस्ट, ठीक है। तो अब ये आ गया हमारे पास डेटा। तो यहाँ से हमने क्या इस रिप्लाई को ओपन एआई को यूज़ किया इस रिप्लाई इस मैसेज के बेस पे एक रिप्लाई जनरेट करने के लिए। और देन मैंने यहाँ पे रिप्लाई के अंदर हमें डेटा मिलता है, डेटा के अंदर मुझे चॉइसेस मिलती है। चॉइसेस एक एरे होती है, देन उसको हमने ब्रैकेट पे लिखा कि हम मुझे ब्रैकेट पे जीरो, यानी मुझे पहले इंडेक्स का जो एरे है वो एरे का जो पहली इंडेक्स की वैल्यू वो चाहिए, देन टेस्ट की उसका टेक्स्ट क्या होगा। देन आफ्टर डैट अब हम क्या कर सकते हैं, एक बार इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, दोबारा मैं अपना टर्मिनल खोलूंगा, ठीक है, और सबसे पहले मैं इसे बंद करके वापस से अपने बॉट को एक बार टेस्ट करने के लिए चालू करता हूँ। तो मैं लिखूंगा node then bot dot J S, ठीक है। अब ये स्टार्ट हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, जाता हूँ दोबारा अपने टेलीग्राम पे, ठीक है। अब देखते हैं हमें क्या रिप्लाई देता है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि रिप्लाई की जो क्वालिटी होती है ना, डिपेंड करती है आप कौन सा मॉडल यूज़ कर रहे हो। सो, यहाँ पे जो मैं अदा मॉडल यूज़ कर रहा हूँ, ये बेसिकली कह सकते हो आप सबसे लो लेवल का मॉडल है। मे बी इसका जो रिप्लाई है वो टू द पॉइंट ना हो, बट अगर आप और भी हाई लेवल के जो इसके जो एपीआई है चैटबॉट के वो यूज़ करना चाहते हो, उसके लिए आपको एक प्राइस देना पड़ता है, एक प्रीमियम लेना पड़ता है, ठीक है। तो अगर आपको वो चाहिए आप वो भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे जो मैं यूज़ कर रहा हूँ अदा यूज़ कर रहा हूँ जो सबसे कम पैसे लेता है, और इसका जो प्राइस है वो something around zero point zero zero two two dollar, यानी बहुत कम है, यानी zero point zero thirty three Indian पैसे हैं, ठीक है, यानी बहुत कम है। तो मैं इसलिए यहाँ पे अदा मॉडल यूज़ कर रहा हूँ। देन आफ्टर दैट मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, देखते हैं कुछ मैसेज सेंड करते हैं, देखते हैं हमारे जो ये बॉट चल रहा है कि नहीं चल रहा। तो मैं यहाँ पे मैसेज लिखता हूँ hello, and then after that मैं सेंड करता हूँ, देखते हैं मुझे रिटर्न में क्या मैसेज भेजता है। तो ये देखो, I am Patrick, I am photographer. मतलब मैंने आपको पहले ही कहा था कि जो हमारा बॉट है ना, इसमें जो मॉडल यूज़ कर रहे हैं वो मॉडल मतलब इतना अच्छा मॉडल नहीं है, बट हमें ये एटलीस्ट रिप्लाई दे रहा है। अगर आपको और अच्छा मॉडल चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, दूसरे मॉडल को यहाँ पे दोबारा वी एस कोड में ले जाता हूँ। यहाँ पे आप क्या करो, दूसरे मॉडल का कोई यहाँ पे नाम लिख लो, यहाँ पे अदा की जगह जो मतलब दूसरा मॉडल यूज हो रहा है, ठीक है, जो सबसे अच्छा मॉडल, लेकिन उसके लिए आपको प्राइस पे करना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। इसलिए बस दिखाने के लिए मैंने आपको अभी ऐसा बना लिया। अब मैं से कुछ मैं अब इसे हम कुछ और ट्राई करते हैं कि हेलो हाउ आर यू, ठीक है। अब देखते हैं हमें रिप्लाई क्या भेजता है ये।
ये मैसेज सेंड किया, I am good, और इसमें देखो I am fine, शीशे I am just, ठीक है। तो आप देख रहे हो यहाँ पे कितनी सारी चीज़ें आ गई हमारे पास। तो इस तरीके से वर्क करता है। मैंने पहले ही बताया इसका रिप्लाई ऑन द पॉइंट नहीं रहता, बिकॉज मैं सबसे लो लेवल का मॉडल यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहो तो एक हाई लेवल का मॉडल यूज़ कर सकते हो। फिर यहाँ पे देखते हैं कुछ भी क्वेश्चन पूछते हैं, व्हाट इज़, मैं इस तरीके से लिखता हूँ व्हाट इज़ node JS. अगर इसके पास डेटा होगा तो ये देगा मेरे को, तो व्हाट इज़ node JS मैंने सेंड किया, ठीक है। तो देखो आ गया मेरे पास, और node JS लो लेवल, तो ठीक है ये मेरे को रिप्लाई दे रहा है, मतलब ये काम कर रहा है अच्छे से। और मैं लिख सकता हूँ व्हाट इज़ जावास्क्रिप्ट, तो कुछ क्वेश्चंस आप इसमें इस तरीके से पूछ सकते हो। दोबारा मैं सेंड करता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद आ गया व्हाट इज़ जावास्क्रिप्ट, और जावास्क्रिप्ट के बारे में सब कुछ है। तो इस तरीके से इस मॉडल ने मेरे को रिप्लाई दे रहा है, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं ना, एक कमांड भी बना सकते हैं। मैं बताता हूँ आपको कमांड किस तरीके से लिखनी है। सो, अब जो हमारी स्टार्ट कमांड होगी, मतलब जब भी हमारा कोई बॉट यूजर स्टार्ट करेगा तो सबसे पहली जो चीज़ है वो क्या लिखी हुई आनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ बॉट डॉट ऑन, फिर यहाँ पे टेक्स्ट, हमें एक मेथड मिलता है इस बॉट के लिए ऑन टेक्स्ट। अब इसके अंदर हमें देना है कि क्या चीज़ होगी कि जब जब बंदा इस तरीके से डालेगा स्लैश स्टार्ट, ठीक है, इस जो क्वेरी का मतलब है कि जब जब बंदा स्लैश स्टार्ट लिखेगा, मतलब स्टार्ट कमांड लिखेगा, तब क्या होगा। तो अब हमें तब भी एक मैसेज मिलेगा और हम बस एक मैसेज सेंड करना चाहते हैं अपने यूजर को स्टार्टिंग मैसेज। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, bot dot send then message, और उसके बाद जस्ट आप चैट आईडी लाने के लिए message dot then message MSG then dot and then chat and then dot then ID. तो अब इस चैट के लिए जो मैं मैसेज है वो इस तरीके से सेंड करना चाहूँगा कि hello welcome to welcome to AI chat bot, ठीक है। तो जब भी कोई बंदा स्टार्ट कमांड अब मेरे बॉट को मारेगा, मतलब स्टार्ट कमांड लिखेगा मेरे बॉट पे, मतलब स्लैश स्टार्ट लिखेगा, तो ये मैसेज उसके पास चला जाएगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, दोबारा अपना टर्मिनल खोलता हूँ, देन आफ्टर डैट मैं इस बॉट को थोड़ा बंद कर लेता हूँ यहाँ से, और दोबारा इस बॉट को चालू करता हूँ, और अब जाता हूँ दोबारा अपने बॉट पे, और देखो ये मेरा बॉट है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक स्टार्ट कमांड दे देता हूँ और देखते हैं वर्क कर रहा है कि नहीं। तो मैंने स्लैश स्टार्ट लिखा, तो देखो हमारे पास वेलकम आ गया, welcome to A I chat bot. और उसके बाद ये XML and I think ये समथिंग एक एरर है, मैं इसको चेक करता हूँ, रुको। वेलकम टू, चलो इस मैसेज को इग्नोर करते हैं, मे बी ये अंदर का इंटरनल एरर हो सकता है। सो अब हमारे पास स्टार्ट कमांड हमारी चालू हो चुकी है। सो अब हम क्या कर सकते हैं, दोबारा एक बार टेस्ट करते हैं इसे, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं हेलो हाउ आर यू, और इसे मैं सेंड करता हूँ और इसके बाद देखो ये बॉट ने मेरे को वापस भेज दिया। सो इस तरीके से ना आप node.js, नोड का, node.js का यूज़ करके और ओपन एआई का जो हमें मिलता है, ओपन एआई की जो एपीआईज मिलती है उसका यूज़ करके आप एक पूरा फुल फ्लेज्ड बॉट बना सकते हो अपने टेलीग्राम में, ठीक है। तो इस तरीके से हमने पूरा का पूरा जो बॉट है इसे बना चुके हैं। अब हम क्या कर सकते हैं ना, इस बॉट को एक हम लोगो दे सकते हैं। लोगो देने के लिए मैं बॉट फादर पे जाऊंगा और यहाँ पे कमांड लिख के जो आप माई बॉट पे जब क्लिक करोगे तो आपके जितने भी बॉट है ना उन्हें दिखा देगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए जो मैंने अभी बॉट बनाया तो वो ये वाला बॉट था, कौन सा है वो, वो है ये Node.js AI chat bot। मैं इस पर क्लिक कर दूंगा एंड देन आफ्टर दैट आपके पास में बहुत सारे ऑप्शन आते हैं। मैं यहाँ पे अगर आप एडिट बॉट पे जाओगे देन आप इसके बाद इस बॉट में आप उसका नेम एडिट कर सकते हो। जैसे मुझे इसका नेम एडिट करना है, ठीक है, तो मैं इसका नेम एडिट कर देता हूँ। तो इसका मैं नया नेम लेता हूँ A I Node.js chat bot, ठीक है। तो मैंने इसे नया नाम दे दिया। मैं जैसे इसे भेजूंगा तो अब इस मेरे बॉट का जो नेम है ना वो अपडेट, वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब आप चाहो तो यहाँ पे इसकी नेम, इसकी बॉट पिक, मतलब जो ये पिक है ये भी अपडेट कर सकते हो। उसके बाद आप इसमें कुछ कमांड डाल सकते हो, कुछ एडिट डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो। तो ये बात की चीज़ें, बट फिलहाल के लिए हमने जो हमारा बॉट है इसे देखो, इसका नेम भी चेंज हो गया, इस, इसे बना लिया है। और दोबारा इसमें कुछ मैसेज भेजते हैं, जैसे what is Node JS and JavaScript. और दोबारा मैं यहाँ से सेंड करता हूँ इसे, देखते हैं हमें क्या रिप्लाई मिलता है रिटर्न में। देखो हमें रिप्लाई मिल गया। तो इस तरीके से आप एक Node.js की मदद से और ओपन एआई की मदद से एक फुल फ्लेज्ड बॉट बना सकते हो अपने टेलीग्राम में के अंदर। सो, आज की वीडियो के लिए इतना ही, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।